हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। देखिए, आपका संडे को सात तारीख को APS का एग्ज़ाम हुआ था, लेकिन उस APS के एग्ज़ाम के बारे में बहुत सी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिन लोगों ने दिया है उनके लिए है। और ख़ास बात यह है कि इसमें काफ़ी लोगों ने परीक्षा छोड़ी है, तो उस बेस पे कट ऑफ क्या रहने वाला है, कितने नंबर पे आप जो है नेक्स्ट स्टेज के लिए सिलेक्शंस के लिए जा सकते हैं, और स्टेनोग्राफर के लिए आप क्या करें, अगर आप सीख रहे हैं तो उसको इंक्रीज़ कैसे करें, और जो लोग सीख रहे हैं, सीखे हुए हैं उनको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। तो उससे पहले आपको बताना चाहेंगे, जैसे कि ये एग्ज़ाम हुआ था, देखिए ये एग्ज़ाम आपको जो है संडे को सात तारीख को हो गया था, जो कि तीन घंटे का एग्ज़ाम था, और इसमें जो है तीन सेक्शन से क्वेश्चंस पूछे गए थे, जो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे दिख रहा होगा आपके सामने। तो तो इसमें जो ये क्वेश्चंस पूछे गया था आपसे, जीएस से पचास क्वेश्चंस पूछे गए थे, हिंदी से पचास क्वेश्चन पूछे गए थे और कंप्यूटर से पचास क्वेश्चन पूछे गए थे। टोटल जो है ये आपका डेढ़ सौ नंबर का पेपर हुआ और तीन घंटे का समय था। समय की कोई कमी नहीं थी, स्टूडेंट ये नहीं कह सकता समय कम था। और कंटेंट की बात करें तो भी ठीक ठाक था और ईजी टू मॉडरेट लेवल का था पेपर। अगर आपने तैयारी पहले से कर रहे होंगे तो आप अच्छा स्कोर कर सकते थे, ऐसा कोई डाउट नहीं है। तो अब इसमें देखिए सेफ स्कोर क्या है, आप एक सबसे ख़ास बात है कि इसमें वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग भी थी। तो जिन लोगों ने अगर नाइन्टी प्लस नंबर आ रहे हैं, ठीक है, तो वो अपनी तैयारी के लिए लग जाइए सेकेंड स्टेज के लिए, स्टेनोग्राफर के लिए, और टाइपिंग की प्रैक्टिस करिए। इसमें जो टाइपिंग है वो दोनों फॉन्ट मांगे हुए हैं, कृति देव टेन और मंगल, जो मंगल पे करते हो मंगल पे दे सकते हैं और कृति देव पे करते हैं वो कृति पे कर सकते हैं। तो पेपर का जो लेवल था ठीक ठाक था, कंप्यूटर पे अच्छा स्कोरिंग था, अगर जिसने कंप्यूटर अच्छी पढ़ी होगी तो उसका अच्छा स्कोर कंप्यूटर कर सकता था। हिंदी की बात करें तो हिंदी जो थोड़ा अच्छा पूछा गया था, क्योंकि इसमें जो प्रशासनिक शब्दावली थी, इंग्लिश से हिंदी में क्या बोलते हैं, ठीक, जैसे इनवाइस है, इस तरीके का क्वेश्चन होता है, एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड जो शब्दावलियाँ होती हैं उसको पूछा गया था। अच्छा, हिंदी में अच्छा, अच्छा खासा पूछा गया था अच्छे लेवल पे। और जीएस में भी जो है दस से बारह क्वेश्चन जो थे ठीक ठाक पूछे गए थे। बाकी आपका जो जनरली एग्जाम्स में आते हैं उस टाइप के पेपर था। तो पेपर की बात करें तो मॉडरेट लेवल का ही था। तो कुछ अब और इम्पोर्टेंट खास बात यह है कि देखिए आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि जो ये आपका जो एग्ज़ाम हुआ है इसमें उपस्थिति बहुत ही कम हुई है। कहने का मतलब ये है कि कई कारणों की वजह से, एक लोगों ऐसे भी हो सकता है कि एक तो मौसम भी ठंड का मौसम है, जो दूर दराज से लोग आए हुए होंगे तो उनको दिक्कत कर रही होगी। दूसरी बात यह है कि इसमें बहुत से लोगों ने फॉर्म भरा था जो आई आ, जैसे आर ओ आर ओ की तैयारी कर रहे होंगे या और भी जनरल तैयारी कर रहे होंगे, तो उन्होंने सोचा कि चलिए स्टोनो बाद में हम सीख लेंगे, लेकिन बाद में जब फॉर्म भरने के बाद उनको रियलाइज़ हुआ कि नहीं ये पेपर ऐसा है, तो जाहिर सी बात यही सब कारण है। तो इसमें फिफ्टी परसेंट लोगों ने अपनी परीक्षा छोड़ दी है। सबसे कम गोरखपुर में, सबसे ज़्यादा प्रयागराज में है।
सब ठीक है। सबसे ज़्यादा प्रयागराज में उपस्थिति रही है और सबसे कम जो है गोरखपुर में रही है। और इसमें जो है टोटल जो फॉर्म पड़े हुए थे, आपको बताना चाहेंगे कि इसमें जो एक लाख सात हज़ार सात सौ पचास जो है रजिस्ट्रेशन हुआ था। और इसमें इस रजिस्ट्रेशन के दौरान जो मात्र अभ्यर्थी जो परीक्षा में शामिल हुए हैं पचास पॉइंट छः, मतलब कहने का मतलब पचास हज़ार के आसपास लोग जो हैं लगभग इसमें परीक्षा में बैठे हुए हैं। और किस ज़िले में कितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया है तो ये डेटा आपके सामने है यहाँ पे। जैसे अगर हम लखनऊ की बात करें तो लखनऊ की जो उपस्थिति जो है देखा, ये देखिए आपके सामने दिख रहा है कि लखनऊ में सबसे, जैसे कि ये लखनऊ का सुबह नौ से बारह का फॉर्म था इसका। देखिए पांच राज्यों में केंद्र बनाए गए थे, कानपुर, मेरठ, लखनऊ, गोरखपुर, ठीक है। तो इनमें जो है अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग लेवल पे फॉर्म कैंडिडेट थे, जो उसके हिसाब से हर जगह की उपस्थिति लगभग पचास प्रतिशत ही रही है, ठीक है। तो अब ये बात आती है कि कितने नंबर पे जो है आयोग बुलाएगा सेकंड स्टेज के लिए। तो देखिए सेकंड स्टेज के लिए जो है इसमें पंद्रह गुना लोगों को बुलाया जाएगा सेकंड स्टेज के लिए। और वो पंद्रह गुना लोग की बात करें कि नंबर कितना सिक्योर कर सकते हैं, तो नंबर की बात करें अगर पंद्रह गुना लोग में, तो अगर आप जो है ये जनरल एससी की बात नहीं करें, अगर आप नाइन्टी परसेंट मतलब कि नाइन्टी नंबर प्लस आप अगर सही स्कोर है तो आप जनरल कैटेगरी में हैं, तो आपको जो है श्योर है आप सेकंड स्टेज के लिए आपको बुलाया जाएगा। सेकंड स्टेज आपकी किस तरीके की होने वाली है वो भी हम इसमें आपको इसमें शॉर्ट्स जो हैं उसके माध्यम से आपको समझाना चाहेंगे। और आपसे रिक्वेस्ट है अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि कोई भी अपडेट होगी आपको चैनल के माध्यम से प्राप्त होती रहेगी। तो कुछ सेकंड स्टेज के लिए जो टिप्स हैं, जो शॉर्ट्स हैं, वो आपको दिखाना चाहेंगे हम। देखिए जो लोग इस परीक्षा में बैठे हुए हैं, अगर उनके एक जो मैंने भी वीडियो में शुरुआत में जो मार्क्स बताए, अगर इतने नंबर्स आ रहे हैं तो वो अपनी सेकंड स्टेज की तैयारी कर लीजिए। अगर किसी के 85 के आसपास भी बन रहे हैं तो मान के चलिए वो सिलेक्टेड है सेकंड स्टेज के लिए। तो अब सेकंड स्टेज की जो पेपर होना है तो वो आपकी जो पचहत्तर नंबर की स्टेनो पूछा जाएगा, सेवेंटी फाइव नंबर का स्टेनो और पच्चीस नंबर की आपकी कंप्यूटर टाइपिंग होगी। तो ये टोटल सौ मार्क्स में काउंट किया जाएगा और इसके लिए आपको एक घंटा तीस मिनट का समय मिलेगा। तो कहने का मतलब ये है कि आपका जो है एक सौ पचास नंबर का तो आपका प्री एग्ज़ाम हुआ है, इसमें से आप जो मार्क्स गेन करते हैं उसके बाद ये सौ नंबर आपका जो स्टेनो टाइपिंग के लिए, फिर पचास नंबर का आपका कंप्यूटर प्रैक्टिकल, तो ये मिला करके टोटल तीन सौ नंबर का एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। अब इस तीन सौ नंबर में जो बच्चा सबसे ज़्यादा नंबर लाएगा उसको फाइनल में उसी के हिसाब से मेरिट बनेगा, उसका सिलेक्शन हो जाएगा। कह सकते हैं कि ये एक जो है कह सकते हैं पीसीएस लेवल के रैंक की पोस्ट है, जो आरओ के बराबर ही लगभग सैलरी भी है और आपके प्रमोशंस आके बहुत अच्छे हैं। तो कह सकते हैं कि कम समय में अच्छी पोस्ट पे जाना बहुत ही अच्छा चांस है, क्योंकि ये पोस्ट इससे पहले दो हज़ार तेरह में आई थी, अब ये दो हज़ार तेईस में आपकी पोस्ट आई थी, पूरा दस साल लगा दिया इस पोस्ट के लिए। तो पोस्ट भी इसमें काफ़ी बढ़ने की चांसेस, ये भी नोटिफिकेशन आपके ने देखा होगा। तो अब कहने का मतलब है कि आप अगर स्टेनो कर रहे हैं या कर कर रहे थे लेकिन अब प्रैक्टिस नहीं कर रहे तो आप प्रैक्टिस में लग जाइए। और जिन लोगों ने फॉर्म अगर ऐसे भरा कि इनको स्टेनो नहीं आती है तो उनके लिए यही है, अगर आपने सीखी ही नहीं है तो देखिए स्टेनो हम ये नहीं कहना चाहेंगे कि हाँ हमारे वीडियो को लाइक बढ़ाने के लिए कि आप जो है सीख लीजिए आप हो जाएगी। देखिए इसमें कम से कम नहीं तो छः से आठ महीना तो लगेंगे लगेंगे। तो अगर आपके में स्टेमिना है या आपके अंदर जुनून है सीखने का तो आप सीखिए, अगर आपने एग्ज़ाम दिया है सच में। अदरवाइज़ आप दूसरी एग्ज़ाम की तैयारी करिए। अभी आर ओ एग्ज़ाम लगा हुआ आर ओ आर ओ का, तो उसके लिए आप बेस्ट है, आपके लिए आशा करते हैं आप उसमें सेलेक्ट हो। पर यही है कि अगर जो लोग इसके लिए सच में जी जान से लगे हुए हैं तो तैयारी में लग जाइए, बहुत अच्छी पोस्ट है। तो फाइनल आपका जो है मेरिट जो है टोटल तीन सौ में लगने वाला है। तो फाइनली आपसे यही कहूँगा कि अगर नेक्स्ट वीडियो जो भी आएगा सब अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलता रहेगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.